बॉलिवुड अभीनेता टाइगर श्रॉफ ने कुछ दिनों पहले ही अपनी एक्षन फिल्म गंपत का एलान किया है, जिसमें वो एक्षन अफ्तार में दिखाई देंगे. टाइगर श्रॉफ स्टारर इस फिल्म का निर्देशन विकास बहल करेंगे, जिन्होंने कुछ समय पहले रितिक रोशन के साथ सुपरतीस जैसी सुपहित फिल्म दी है. विकास बहल और टाइगर श्रॉफ फिल्म गंपत के लिए लगातार मेहनत कर रहे हैं, ताकि दर्शकों को हॉलिवुड स्टर के एक्षन सीन्स देखने को मिले लेकिन इसी बीच मेकर्स के लिए एक बुरी खबर सामने आ रही है. एक मीडिया रिपोर्ट में दावा किया जा रहा है कि टाइगर श्रॉफ की अपक्मिंग फिल्म गंपत की कहानी लीक हो गई है. जी हाँ, हम मजाक नहीं कर रहे हैं. मीडिया पोर्टल ने अपनी रिपोर्ट में बताया है कि टाइगर शरॉफ अपनी अपक्मिंग फिल्म गणपथ में अपने पिता की मौत का बदला लेते दिखेंगे. अगर आप फी फिल्म गनपत की कहानी जानने के लिए आतुर हैं तो हम आपको बता दे की फिल्म गनपत में टाइगर श्रॉफ के पिता एक फाइट मास्टर होंगे जिनका खून उनके साथ रहने वाले लोगों के द्वारा कर दिया जाएगा टाइगर श्रॉफ को जब इस बात की जानकारी मिलेगी तो वो अपने पिता के दुश्मनों से पिता की मौत का बदला लेंगे खाबरे हैं कि टाइगर श्रॉफ फिल्म गनपत में बेहत खुंखार अबतार में दिखाई देंगे अगर आप सोच रहें की टाइगर श्रॉफ के साथ फिल्म, गनपत में कौन सी अधाकारा दिखाई देगी तो हम बता दे कि मेकर्स इस फिल्म के लिए एक नई अधाकारा की तलाश कर रहे हैं मेकर्स चाहते हैं कि गंपत में टाइगर श्रॉफ के अपोजट एक नई लर्की लॉंच की जाए जिसको कभी स्क्रीन पर दर्शकों ने ना देखा हो फिल्म गंपत साल 2022 में रिलीज होगी